हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आज हम करेंगे एक मैराथन लेक्चर। बहुत इजी चैप्टर है ये, जिन बच्चों को मैथ में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है उन लोगों को अगर इसका क्वेश्चन आ गया तो आप लोगों को एक एडवांटेज मिल जाएगी एग्जाम में, आप लोग अच्छे से एक नंबर तो स्कोर वहां पे कर ही लेंगे। तो आज हम बात करेंगे ग्राफ्स ऑफ लीनियर इक्वेशंस की। आमतौर पे अगर मैं बात करूं तो अलजेब्रा का ही पार्ट कंसिडर किया जाता है, लेकिन आपके सिलेबस में ये अलग से चैप्टर मेंशन है। तो आज हम इसको करेंगे पूरा डिटेल में, एक लेक्चर में ही जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं, डिफिकल्ट से डिफिकल्ट, इजी से इजी, हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। एसएससी में ये आपके CGL, CGL, CHSL, MTS, GD हर एग्जाम में पूछा जाता है। Jkssb में आपके VLW में मेंशन है और भी बहुत सारे एग्जाम्स में आप लोगों को देखने को मिल सकता है। तो एक बार नजर डाल देते हैं हम लोग सिलेबस के ऊपर। सिलेबस की अगर मैं बात करूं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, एक जर्नलाइज सिलेबस है आपका जो आता है हर एग्जाम एक एग्जाम में। तो अभी तक हम लोगों ने ऑलमोस्ट हर एक चीज़ कर लिया था। एक हमारा ये टॉपिक सेकंड पार्ट में रह गया था, तो इसको हम लोग आज खत्म कर देंगे। इसके बाद हमारा रेशियो और अगर मैं बात करूं तो मिक्सचर एलिगेशन आ जाएगा, फिर हमारा मैथ ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम लोग डीआई पे आएंगे, प्रैक्टिस सेट पे आएंगे। तो ये सारे के सारे प्रैक्टिस सेट आप लोगों को हमारे VLW के कोर्स में मिलेंगे। MCQs आपको ऑलरेडी वहाँ पे 5000 से ज़्यादा अवेलेबल करवा दिए गए हैं। तो जो बच्चे सीरियस तैयारी करना चाहते हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वहाँ पे ज्वाइन करके फुल लेंथ टेस्ट भी अब आप लोग अपने हिसाब से देना शुरू कर सकते हो। एग्जाम थोड़ा सा डिले हो रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि एग्जाम होंगे नहीं। और अब एग्जाम अगर आपको ये जो टाइम मिल रहा है इसको बोनस टाइम की तरह ट्रीट करते हैं, अपनी तैयारी को और इम्प्रूव करो। तो चलिए शुरू करते हैं। आप लोगों को अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram, Twitter, Facebook group, Instagram, YouTube पे सब्सक्राइब फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग जम्मू कश्मीर से हैं, आप लोग हमारी लाइब्रेरीज में भी विजिट कर सकते हैं, यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा। और अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप इन नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट या मेल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को आ, बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहली बात करूंगा मैं ग्राफ ऑफ हमारी जो लीनियर इक्वेशन है उसके ऊपर। देखो, सबसे पहले मैं बेसिक क्वेश्चन से शुरुआत करूंगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता लेवल बढ़ाएंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन पे लेके आ रहा हूँ क्योंकि इतना तो मैं मान के चलता हूँ कि अगर मैं बात कर रहा हूँ ग्राफ की तो ये आप लोगों को पता है एक्स एक्सिस कौन सी होती है और हमारी वाई एक्सिस कौन सी होती है। बाकी चीजें हम लोग अब यहाँ पे सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, मैं आपको सिर्फ उस तरीके से पढ़ाऊंगा जिसमें हमारा मेन टारगेट ये है कि अगर आपको एग्जाम में कोई एमसीक्यू दिखता है आप उसको आंसर कर दें। मैं ये नहीं बताऊंगा कि वाई एक्सिस का और क्या नाम होता है, एक्स एक्सिस का और क्या नाम होता है, ये बिल्कुल थ्योरेटिकल पार्ट है। तो ये हम लोगों को जो ज़रूरत होगी मैं सिर्फ वही आपको करवाऊंगा। ये बेसिक डेफिनेशंस वगैरह मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करूंगा, ठीक है। बट बेसिक से ही चीज़ों को शुरू करेंगे। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे बात करते हैं, अगर आप लोगों को मान लीजिए पेपर में दिया होगा कि लीनियर इक्वेशन आपको एक गिवन है, लीनियर इक्वेशन अब होती क्या है? देखो, लीनियर इक्वेशन और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या फर्क है, मैं आज आपको क्वेश्चंस के साथ ही समझाऊंगा। लीनियर इक्वेशन में क्या होता है और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या होता है। अब देखो, linear equation in single variable में क्या होगा, अगर सिंगल वेरिएबल की बात की जा रही है तो आपको एक ही वेरिएबल होगा, या तो आपको एक एक्स दिया जाएगा या वाई दिया जाएगा। अब यहाँ पे बात आती है यहाँ पे आपको इनकी कोई रेस टू पावर में नहीं दिया होगा। क्वाड्रेटिक में क्या होता है, आपको एक्स स्क्वायर दिया दिया जाएगा या वाई स्क्वायर करके इक्वेशंस बना दी जाएंगी। सिंगल वेरिएबल की अगर मैं बात करूं तो उसमें आपको या तो एक्स की फॉर्म में होगा या तो वाई की फॉर्म में होगा। और आमतौर पे जो मेजॉरिटी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से, वो पूछे जाते हैं linear equation in two variable पे। अब यहाँ पे इसके ग्राफ किस तरीके से बनते हैं, क्या अप्रोच रहती है, वो सब सिखाएंगे। अब हो सकता है आपको एक इक्वेशन आपको मान लीजिए दे दी जाए, यहाँ पे कुछ भी आप लिख सकते हैं, जैसे three x minus eleven y is equal to ten. मान लीजिए आपको इक्वेशन गिवन है और आपको बोला गया इसका ग्राफ बनाओ या इसके कितने सॉल्यूशंस हो सकते हैं। अब बात आती है यहाँ पे कि सॉल्यूशंस क्या होते हैं। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे ये आता है कि सॉल्यूशंस क्या है, किस तरीके से हम लोग करते हैं, क्या सॉल्यूशंस एक ही होता है हर एक इक्वेशन का, क्या एक से ज़्यादा इक्वेशंस के सॉल्यूशन हो सकते हैं, क्या ज़रूरी है हर एक इक्वेशन का कोई ना कोई सॉल्यूशन जो है वो होगा ही होगा। तो आज हम लोग इन सब चीज़ों पे बात करेंगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब मैं बात करता हूँ सॉल्यूशन की। देखो, अब मैं यहाँ से ही कोई इक्वेशन उठा लेते हैं हम लोग। जैसा मान लीजिए एक इक्वेशन के लिए x minus two y is equal to four. अब यहाँ पे सबसे पहली चीज जो आपको ये इक्वेशन गिवन है, ये क्या है, ये लीनियर इक्वेशन है, बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि इसमें किसी की रेस टू पावर टू नहीं given. Linear equation in two variable दी है। अब यहाँ पे अगर आपको पेपर में इक्वेशन आती है, आपको बोला जाता है कि इसके कितने सॉल्यूशंस होंगे, आप में से बहुत सारे बच्चे इसको सॉल्व करना शुरू कर देंगे। ठीक है, बहुत सारे बच्चे इसको निकालना शुरू करेंगे कि अब सॉल्यूशंस निकाले तो निकाले कैसे। हम लोगों ने आमतौर पे जो चीज़ें सीखी हैं वो ये इस तरीके से सीखी है कि दो इक्वेशंस होती हैं, फिर हम इसको इक्वेट कर देते हैं। और अब यहाँ पे अब बात करेंगे, यहाँ पे जैसे मान लीजिए पूछा गया है, सोल्यूशन मांगा गया है यहाँ पे इस इक्वेशन का निकालो। अब करने के तरीके बहुत सारे हो सकते हैं, बेसिक अप्रोच से हम काम करेंगे। हो सकता है आपको पेपर में इसका ग्राफ बनाने के लिए भी आ जाए। अब ग्राफ किस तरीके से बनता है, देखो हमें हमेशा दो इक्वेशन चाहिए। ग्राफ की अगर मैं बात करूं, मैंने आपको बताया अभी स्टार्टिंग में एक होती है हमारी एक्स एक्सिस और एक होती है हमारी वाई एक्सिस। ठीक है, अब यहाँ पे केस वन में क्या करना है, अगर मान लीजिए आपको सीधा यही क्वेश्चन दिया जाए कि इसको ग्राफ पे रिप्रेजेंट करो, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, कैसे करोगे। मान लीजिए हम क्या करेंगे पहले केस में, put x is equal to zero. अगर मैं x की वैल्यू जीरो पुट करता हूं तो मेरे पास y की वैल्यू मैं यहां से निकाल सकता हूं, क्या आ जाएगी, y की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे फोर अपॉन टू, ये हमारा जो है माइनस में चला जाएगा और ये आ जाएगा माइनस टू, यानी कि एक हमारे पास वैल्यू क्या आ गई जीरो और माइनस टू। केस टू की अगर मैं बात करूं, केस टू में मैं क्या कर दूंगा, put y is equal to zero, ये हम अज्यूम कर रहे हैं। अब यहाँ पे y को अगर मैं जीरो ले लेता हूं तो x minus zero is equal to four, यानी कि x की वैल्यू क्या आ गई फोर, और दूसरा क्या आ गया हमारे पास ये इक्वेशन, जो यहाँ पे हम लोग लेफ्ट साइड लिखते हैं ये x की वैल्यू होती है, जो हम यहाँ राइट की साइड राइट साइड लिखते हैं ये हमारी y की वैल्यू होती है। इतना क्लियर है आप लोगों को। अब इसको ग्राफ पे रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, मान लीजिए यहाँ पे ग्राफ पे कैसे करते हैं। ठीक है, ये आपका नेगेटिव एक्सिस होती है y x की, ये आ गई आपकी y की पॉजिटिव, और यहाँ पे आ गई हमारी नेगेटिव, ठीक है, माइनस टू माइनस थ्री। अब सबसे पहले जीरो माइनस टू को अगर मैं रिप्रेजेंट करूं, कहां पे मैं करूंगा, यहाँ पे जीरो एक्स एक्सिस में है, यानी कि ये जीरो पे रहेगा, और वाई एक्सिस पे कहाँ पे है, माइनस टू में, तो यानी कि एक पॉइंट हमारा ये जो है जीरो और माइनस टू हम यहाँ पे ड्रॉ डाल देंगे। और दूसरा क्या है, फोर और जीरो। अब यहाँ पे फोर मान लीजिए, फोर और जीरो। अब इन दो लाइंस को आप लोग क्या कर दीजिए, आप लोग जो है ज्वाइन कर लीजिए। इससे क्या होगा, ये आप लोगों ने क्या कर दिया, ये आप लोगों ने ग्राफ पे रिप्रेजेंट कर दिया किस इक्वेशन को, x minus two y is equal to four, ठीक है। कई बार बेसिक एग्जाम में क्या होता है, आपको इस तरीके से क्वेश्चन दे दिए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हम लोगों ने क्वेश्चंस को डाला है। मैं क्वेश्चंस को आपको एक अलग सीक्वेंस में करवाऊंगा, बट करने का तरीका सिंपल है। सबसे पहली चीज हम लोगों ने क्या देखी कि हम लोग किसी इक्वेशन को ग्राफ पे रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। अब यहाँ पे क्या है, मान लीजिए आपको पेपर में इस तरीके से इक्वेशन दे दी जाएगी सिंगल, और उसके बाद आप लोगों को बोला जाएगा कि ग्राफ में अगर मैं इसको बनाऊंगा तो किस तरीके से होगा। चार ऑप्शंस आप लोगों के सामने है, बना के एक बार देख लेते हैं क्या गिवन है, x plus y is equal to three. सबसे पहली केस कैसे बनाते हैं, कैसे हम लोग ग्राफ पे रिप्रेजेंट कैसे करते हैं चीजों को, उसको सीखेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अज्यूम कर देंगे let x is equal to zero. अब यहां से अगर मैं बात करूं x की अगर जीरो है तो zero plus y is equal to three, यानी कि y की वैल्यू क्या आ गई थ्री। और ये कैसे लिख सकते हैं हम लोग, जीरो कॉमा थ्री। क्लियर है यहां तक। दूसरे केस में क्या करना है, दूसरे केस में भैया मैं y की वैल्यू को क्या कर दूंगा, जीरो पुट कर लूंगा, अज्यूम कर लिया, तो यहां से x की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री, तो यानी कि ये हो गया ये। अब इसको ग्राफ पे किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, वापस से बना लो ग्राफ। पहली इक्वेशन क्या है, एक्स एक्सिस में क्या है जीरो, यानी कि x की वैल्यू क्या हो गई हमारी जीरो, और y की वैल्यू क्या है यहाँ पे, y की वैल्यू है थ्री, यानी कि वन टू थ्री। अब यहाँ पे पूछा जाएगा, बच्चे कहेंगे कि सर पॉइंट कहाँ बनाएंगे, यहाँ पे बनाए या ऊपर बनाए, तो देखो ये बनेगा इधर, ठीक है, यहाँ पे। दूसरा पॉइंट क्या है, थ्री कॉमा जीरो। अब वन टू थ्री, x की वैल्यू थ्री, y की जीरो। y की जीरो वैल्यू क्यों, क्योंकि y या तो पॉजिटिव में होगा या तो नेगेटिव में होगा, तो यहां होगा, अगर y नेगेटिव होगा तो इस तरीके से रिप्रेजेंट होगा, y पॉजिटिव होगा तो इस तरीके से, जीरो होगा तो आपका x एक्सिस पे लाई करेगा। अब हम लोग क्या कर देंगे, इसको ज्वाइन, यानी कि x plus three y is equal to three जो है वो हम लोग किस तरीके से बनाएंगे, वो हम लोग इस तरीके से बनाएंगे। यहाँ तक क्लियर है। अब ऑप्शंस पे आ जाओ। अब ऑप्शंस पे आप लोग देख सकते हो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पे। बहुत बेसिक लेवल के अगर क्वेश्चंस आएंगे, जीरो लेवल के क्वेश्चंस आएंगे ग्राफ पे, तो इस तरीके से आएंगे।
पहला पॉइंट आज के लेक्चर में हम लोगों ने क्या सीखा है कि एक लाइन को, एक इक्वेशंस को ग्राफ पे रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, इस इक्वेशंस को ग्राफ पे ड्रॉ कैसे करते हैं। यहाँ तक क्लियर है? अगर यहाँ तक क्लियर है तो नेक्स्ट पे चलते हैं। अभी पहले पाँच छः सात क्वेश्चन जो होंगे वो बहुत बेसिक होंगे। अब आ जाओ यहाँ पे, अब आप लोगों को दूसरा कंसेप्ट सिखाऊंगा। अब क्या है, मान लो हम लोगों ने क्या किया, एक इक्वेशन को बना दिया ग्राफ पे बनाना। हम लोग एक इक्वेशन को ग्राफ पे किस तरीके से बनाते हैं वो हम लोगों ने सीख लिया। इक्वेशन को रिप्रेजेंटेशन उसकी ग्राफ पे कैसे होती है हम लोगों ने ये चीज सीख ली, ठीक है। लीनियर इक्वेशंस की अगर मैं बात करूं, अब यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि लीनियर इक्वेशन दी है कि भैया three x minus eleven y जो है वो दस के बराबर है, और पूछा है कि इसके कितने सॉल्यूशंस होंगे, unique solutions, two solutions, infinite solution, no solution. अब यहाँ पे सवाल आता है कि ये हम कैसे पता कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज आती है। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, इसको एक इक्वेशंस को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेना है। मैं टेन यहाँ ले आता हूँ और y वहां ले जाता हूँ। अब three x minus ten upon eleven जो है ये आ गया y। अब आप यहाँ पे x की वैल्यू जीरो पुट करो, x की वैल्यू आप लोग अगर वन पुट करो, x की वैल्यू अगर आप टू पुट करो, x की वैल्यू थ्री पुट करो एंड सो ऑन। अब x की वैल्यू कुछ भी यहाँ पे पुट कर दो, आपको जो यहाँ पे आंसर मिलेगा y का वो आपको एक नया आंसर ही मिलेगा। मान लीजिए जीरो मैं पुट करता हूं तो y की वैल्यू क्या आ गई, y की वैल्यू आ गई माइनस टेन अपॉन इलेवन। अगर मैं इसको वन पुट करता हूं x को तो ये हो जाएगा three minus ten upon eleven, ये हो गया माइनस सेवन अपॉन इलेवन। यानी कि हर बार जब भी मैं वैल्यूज x की चेंज करूंगा मेरे को y की वैल्यू भी अलग मिलती रहेगी, और इसके जो सॉल्यूशंस होंगे वो क्या होंगे, वो होंगे इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। यहां तक क्लियर है? ठीक है। पेपर में ये लीनियर इक्वेशन सिंगल ऐसे नहीं देता, आपको दो इक्वेशंस देगा और उसमें पूछा जाएगा कि कितने सॉल्यूशंस होंगे, वो भी हम लोग आएंगे। बट फिलहाल लीनियर का यहाँ तक क्लियर है कि पहला पॉइंट हम लोगों ने सीखा कि रिप्रेजेंटेशन ग्राफ में कैसे करते हैं। दूसरा हम लोग अभी सीख रहे हैं कि कितने सॉल्यूशंस बन सकते हैं एक पर्टिकुलर के। नेक्स्ट पे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका इसी की तरह है। अब यहाँ पे क्या गिवन है हमें, लीनियर इक्वेशन वो गिवन है three x plus ten is equal to zero, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब इसके कितने सॉल्यूशंस बन सकते हैं, अब यहाँ पे आ जाओ। अगर मैं यहाँ पे इसको इस तरीके से लिख दूं, मैं थोड़ा सिंप्लीफाई कर देंगे हम इसको। अब यहाँ पे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो, अब हमें यहाँ पे एक पर्टिकुलर आंसर जो है वो मिल रहा है कि x की वैल्यू भैया माइनस टेन अपॉन थ्री ही होगी। अगर मैं और सिंप्लीफाइड वे में करूँ, डिवाइड कर दो थ्री पॉइंट थ्री थ्री। अब आप बोलोगे सर ये क्या किया, अब इसको मैं ग्राफ पे रिप्रेजेंट करता हूँ एक बार, ठीक है। अब ग्राफ पे रिप्रेजेंट करने के लिए या फिर ग्राफ को रिप्रेजेंट करने के बजाय भी आप मेरे को बताओ, इस पर्टिकुलर इक्वेशन में आप लोग x की वैल्यू कोई भी डाल दो, ठीक है, वो आपकी सेटिस्फाई नहीं करेगी। आपका जो आंसर ये इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा वो तभी करेगा अगर आप x की value minus ten upon three ही डालोगे। यानी कि इसके कितने सॉल्यूशंस होंगे, इसका सिर्फ एक सॉल्यूशन होगा जिसको हम लोग कहते हैं यूनिक सॉल्यूशन।
क्लियर है यहाँ तक? नहीं क्लियर है तो कोई बात नहीं, जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ेगी आप लोगों को चीज़ें जो है वो समझ आना शुरू हो जाएंगी। अभी तक के लिए जो अभी तक हम लोगों ने दो से तीन चीज़ें सीखी हैं कि इनफाइनाइट सॉल्यूशंस क्या होते हैं, यूनिक सॉल्यूशंस क्या होते हैं, लीनियर अगर इक्वेशंस की बात करूं, सिंगल वेरिएबल की भी हम लोगों ने देखी है, और इसके अलावा अभी तक हम लोगों ने देखा है जब दो इक्वेशंस गिवन होंगी तब हम लोग अलग से बात करेंगे। अब नेक्स्ट पे आ जाओ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो, कई बार ना आपको डायरेक्ट यहाँ पे दे दिया जाता है कि भैया इस इक्वेशन को सोल्यूशन जो है क्या होगा। अब यहाँ पे इक्वेशन इस तरीके से दे दिया जाता है। अब यहाँ पे इसका सॉल्यूशन कैसे फाइंड करेंगे, पहला पॉइंट हम लोग यहाँ पे ये बात करेंगे, ठीक है। अब सबसे पहली चीज आती है कि इसका सॉल्यूशन कैसे फाइंड करें। तो हम लोग सॉल्यूशन कैसे फाइंड करेंगे इक्वेशन का, अब या तो हिट एंड ट्रायल मेथड से कर सकते हो कि ऑप्शंस को डाल दो, बट मैं आपको बताऊंगा और इजी तरीका क्या है जो हम लोगों ने देखा है, ग्राफ पे रिप्रेजेंट कर लेते हैं, आंसर मिल जाएगा। केस वन में क्या करना है, केस वन में मान लो भैया एक्स जीरो था तो वाई की वैल्यू यहां से निकाल सकते हैं, क्या आ जाएगी वाई की वैल्यू, क्या आ जाएगी यहाँ पे हमारे पास फोर माइन अपॉन माइनस टू, ये हो जाएगा हमारा माइनस टू। आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे जीरो और माइनस टू, ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब पहला हम लोगों ने निकाल दिया। केस टू में क्या करेंगे हम लोग, केस टू में वैल्यू क्या कर देंगे, y की जीरो अज्यूम कर लेते हैं, तो x क्या आ जाएगा हमारे पास, x minus zero is equal to four, यानी कि x क्या आ गया फोर, तो यानी कि ये आ गया इस तरीके से। क्लियर है, यहां तक क्लियर है। अब यहां पे हमसे पूछा गया था सॉल्यूशन क्या हो सकता है। अब देखो दो केसेस यहां बनते हैं, ऑप्शंस पे जाओ, ऑप्शंस में आपको यहाँ पे क्या गिवन दिख रहा है, जीरो माइनस टू कहीं पे देखने को मिल रहा है, जीरो और माइनस टू नहीं है, फोर और जीरो है, यहाँ पे हम लोगों ने निकाला, ये हमारे पास है आंसर। यहाँ से हम लोग डायरेक्ट इसको मार्क कर देंगे, बनाने की भी जरूरत नहीं है। या फिर हिट एंड ट्रायल मेथड जो मैंने आप लोगों को बताया, अब हिट एंड ट्रायल से क्या कर सकते हैं, हिट एंड ट्रायल से मैं आपको बता सकता हूँ। आप लोग क्या करो, आप यहाँ से वैल्यूज डालना शुरू कर दो। अगर वन और वन डालोगे, वन माइनस टू कभी फोर के बराबर होता है नहीं, फोर डाल दो, four minus zero is equal to four, बिल्कुल सही है आपका यहाँ से आंसर। बाकी भी वैल्यूज आप उठा के डाल सकते हो, आंसर आ जाएगा। अब जीरो और टू की अगर मैं बात करूं, zero minus two into two, ये आपका माइनस फोर होता है, फोर नहीं होता है। अगर यहाँ पे एक ऑप्शन आपको जीरो और माइनस टू, जैसे हम लोगों ने पॉसिबल सॉल्यूशंस देखे, तो वहां से आंसर आपको पता चल गया, ठीक है। और अगर इसका क्वेश्चन आ जाता है कि इसके कितने सॉल्यूशंस होंगे, तो दो सॉल्यूशंस बनते हैं, दोनों हम लोगों ने डिस्कस कर लिए, एक जीरो माइनस टू और एक फोर और जीरो। तो यहां तक ये एक हमारा पार्ट आ जाता है, ठीक है। लेकिन इसका भी आपको बता दूं, अभी तक जो हम लोगों ने तीन क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस किया है, ये पेपर में बहुत रेयर पूछे जाते हैं। पहला पॉइंट याद रखना। दूसरे की अगर मैं बात करूं, अब यहां पे पूछा है कि हमें ग्राफ बनाना है लीनियर इक्वेशन का, जो क्या करता है, जो कट करता है वाई एक्सिस को। अब यहाँ पे ये चीज दी है। सबसे पहली चीज आपको यहाँ पे भी बताता हूँ एग्जामिनर कैसे कर सकता है। ग्राफ पे रिप्रेजेंट करना आप लोगों को मैं मान के चल रहा हूँ कि अब आ चुका है, कैसे कर सकते हैं। हमें दो इक्वेशंस को केस वन क्या कर देना है, एक्स को जीरो पुट कर लो, तो हमारे पास इक्वेशन क्या बन जाती है, ये ये हमारे पास बन जाती है इस तरीके से। वाई क्या हो गया वन, यानी कि पहली क्या हो गई जीरो और वन।
दूसरा केस में क्या करेंगे, दूसरे केस में हम लोग क्या करते हैं, y को हम लोग क्या कर देंगे जीरो अज्यूम, यानी कि x की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास टू। ठीक है, अब पूछा क्या गया है, अब यहां पे देखो, अब आप बोलोगे एक हमारे पास ऑप्शन ए है, एक हमारे पास ऑप्शन सी है और दोनों हमारे यहां से आ रहे हैं। लेकिन लास्ट लाइन को एक बार ध्यान से देखिएगा, लास्ट लाइन में क्या कहा गया है, लास्ट लाइन में क्या कहा गया है वो बहुत मैटर करेगा यहाँ पे। अब बोला गया है उसको आंसर करो जो कट करता है वाई एक्सिस पे। दोनों को अगर मैं बनाऊं, अब एक्स एक्सिस क्या है हमारी यहाँ पे और ये क्या है वाई एक्सिस। अब टू और जीरो को अगर मैं बनाता हूं, ये मान लीजिए जीरो है, ये वन है, ये टू है, तो ये एक हमारा बनेगा इस तरीके से। क्या ये वाई एक्सिस को टच कर रहा है? तो ये आंसर नहीं होगा। आंसर क्या होगा, जीरो और वन, यानी कि ये पॉइंट हमसे पूछा गया है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना, एक बार ये आंसर करने से पहले देख लेना। ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये आप लोगों की बुक्स में से ही लिए गए हैं और एग्जामिनर ये क्वेश्चंस को नहीं पूछता है। बेसिक इंट्रोडक्शन आप लोगों को देनी थी, इसलिए मैं ये क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस करवा रहा हूँ। एक बार अभी आगे चलने से पहले पुरानी चीज़ों को थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं जो हम लोगों ने अभी तक पढ़ी है। सबसे पहली चीज़ हम लोगों ने क्या देखा कि किसी भी चीज़ को, किसी भी इक्वेशन को ग्राफ पे रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। दो केसेस बनाएंगे, केस वन और केस टू। केस वन में मान लीजिए एक बार हम लोग x की वैल्यू जीरो कर देंगे और केस टू में y की वैल्यू जीरो कर देंगे, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे देखा था। उसके बाद हम लोगों ने चीज़ों को देखा कि क्या जब भी किसी ग्राफ पे चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं तो उसके कितने सॉल्यूशंस बन सकते हैं लीनियर इक्वेशन के, जैसे कि three x minus ten eleven y is equal to ten के कितने सॉल्यूशंस बन सकते हैं। हम जितनी भी, सबसे पहले तो इनको सिंप्लीफाई करो इस तरीके से, फिर वैल्यूज पुट करके देखो कि कितने आंसर्स आ रहे हैं। अभी तक हम लोगों ने पहला क्वेश्चन देखा था उसमें इनफाइनाइट बन रहे थे, यानी कि एक्स की वैल्यू आप चेंज करते जाओगे आपको वाई की वैल्यूज भी मिलती जाएगी, और वो आप ग्राफ में कहीं पे भी, जैसे मान लो आप लोग कहीं पे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, तो उस पर्टिकुलर लाइन के इनफाइनाइट सॉल्यूशंस थे। दूसरी चीज हम लोगों ने देखा जब इक्वेशंस पूरी तरीके से सॉल्व हो रही है तो उसके यूनिक सॉल्यूशंस आते हैं। टू सॉल्यूशन का केस भी हम लोगों ने अभी तक देखा है यहाँ पे, आ, लेकिन इसके अलावा हम लोगों ने ये भी देखा था कि टू सॉल्यूशंस के केसेस में भी आ, कई बार ये पूछा जा सकता है कि पर्टिकुलरली किस एक्सिस को कट कर रहा है, तो वो वहां से हमारा आंसर बन सकता है। तो यहाँ तक अभी तक चीज़ों को देखा है। इसके बाद ये बहुत बेसिक हम लोगों ने एक देखा था ग्राफ पे रिप्रेजेंटेशन क्या होती है, और एक बहुत थ्योरेटिकल पार्ट की अगर डेफिनेशन बताऊं, अगर आपको गिवन हो x is equal to three तो वो क्या कह रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे x is equal to three का क्या मतलब होता है, x is equal to three का मतलब यहाँ से हमारा निकल के आता है जो लाइन हमारी पैरेलल होती है y axis के कितने डिस्टेंस दूर है, यानी कि x axis से zero one टू थ्री, यानी कि एक लाइन जो पैरेलल होगी वाई एक्सिस से और तीन यूनिट होगी ओरिजिन से, अगर आपको यहां से ये दिया होता है तो। यहां तक अभी तक जो चीजें थी ये बिल्कुल बेसिक चीजें थी। किसी को अगर कोई प्रॉब्लम या किसी को कोई डाउट है तो वो कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं उसको क्लियर कर दूंगा। अभी तक हम लोगों ने ऐसी चीजें शुरू नहीं करी जिसमें आपको डाउट आएगा। अब हम बात करेंगे वो चीज़ों की जो आपको एग्जाम में पूछी जाती है, वो जो आपको SSC CGL में पूछी जाती है, जो CHSL में आती है, जो MTS में आती है। ये तो बिल्कुल बेसिक आ गया कि लीनियर इक्वेशन रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, क्या चीज़ें हैं क्या नहीं। अब हम थोड़ा सा इनको इन डिटेल पढ़ेंगे। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो है theory of equation of line, ठीक है। अब ये सबसे पहला कंसेप्ट जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ये आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, तो एक बारी ध्यान से इसको सुनिएगा। अगर प्रॉब्लम आएगी तो कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं वापस से आपको समझा दूंगा। बट जो क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके यहाँ से बनते हैं। जब आपको दो इक्वेशंस जो है वो गिवन होती हैं तो यहाँ पे इसको नोट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे आपको अब थोड़ा सा डिटेल में सारा पढ़ाऊंगा। Theory of equation of line, ठीक है, यहां से क्वेश्चंस बनते हैं। अब मान लीजिए हमारे पास एक लाइन है जिसको मैं L1 लिख कर देता हूँ, या फिर इक्वेशन है जिसको हम लिख देते हैं two x minus y is equal to four, और हमारे पास एक और लाइन है जिसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पे x plus y is equal to two. मान लीजिए हमारे पास इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन नंबर सेकेंड है। क्लियर है यहाँ तक? अब अगर आपको पेपर में इस तरीके से क्वेश्चंस गिवन होते हैं, आप लोगों को बोलेगा कोई कि इसको सॉल्व करो या इसमें x की वैल्यू निकालो, y की वैल्यू निकालो, आप लोग आराम से कर देंगे। कैसे? हम दोनों इक्वेशंस को या तो ऐड कर देंगे या सब्ट्रैक्ट कर देंगे। मान लीजिए मैं इसको ऐड कर देता हूँ, टू एक्स प्लस एक्स क्या हो जाएगा थ्री एक्स, ये वाई वाई कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा सिक्स, और x की वैल्यू यहाँ से आ गई हमारे पास टू। ठीक है, अब सेम चीज है कि हमें y की वैल्यू अगर निकालनी है, अगर मान लीजिए y की वैल्यू निकालने क्या करना है, मैं वैल्यू कर दूंगा, put value of x is equal to two in किसी भी इक्वेशन में। मान लीजिए मैं इक्वेशन टू में ये डाल देता हूं। अब इसको कैसे करूंगा, x की वैल्यू टू डालिए, two plus y is equal to two, तो y की वैल्यू क्या आ गई जीरो। सिंपल लैंग्वेज में आंसर क्या हो गया हमारे पास ये। बट अब आपको थोड़ी सी चीजें सीखनी पड़ेगी। सबसे पहला केस मैंने आप लोगों को क्या सिखाया, ये तो आ गया सिंपल सॉल्व करना चीजों को। अगर मैं बात करूं इसको ग्राफ पे रिप्रेजेंट करना है, ग्राफ पे रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, ठीक है। अब ग्राफ पे रिप्रेजेंट करने की बात करूंगा, पहले मैं लेता हूं एक इक्वेशन को। अब पहला केस क्या होगा इस केस में, केस वन क्या हो जाएगा, put x is equal to zero, ठीक है। अब x को अगर मैं जीरो पुट करता हूं तो ये क्या हो गया, zero minus y is equal to four, और y क्या आ गया मेरे पास यहाँ पे माइनस four. ठीक है, यहाँ पे इक्वेशन वन जो मैंने यहाँ पे लिखी है क्लियर है। यहाँ पे अगर मैं x को जीरो डालूंगा तो y के आ जाएगा माइनस फोर। इसी केस में put y is equal to zero. अब y को जीरो में पुट कर देता हूं तो two x minus zero is equal to four, x क्या आ गया टू। ठीक है, तो ये क्या हो गया हमारे पास ये। अब यहाँ पे बात करेंगे ग्राफ पे रिप्रेजेंट करने की। पहली लाइन को मैं कैसे बनाऊंगा, पहली लाइन को मैं बनाता हूं इस तरीके से। ये क्या आ गया zero one two three four minus one minus two minus three minus four, यहाँ पे आ गया one two minus two three minus four, ये आ गया वन टू थ्री फोर। ठीक है, ये क्या हो गया, ये होगी एक्स एक्सिस, ये होगी हमारी वाई एक्सिस। ध्यान से पढ़ना, ये क्वेश्चंस पेपर में आते हैं, बहुत ज़्यादा आते हैं पेपर में, ये नहीं आएगा आ, आपको मैं अगला जो स्टेप बताऊंगा वो ज़्यादातर पूछा जाता है। अब रिप्रेजेंट करना है, पहला पॉइंट क्या है, जीरो और माइनस फोर कहाँ पे आएगा, जीरो और माइनस फोर कहाँ पे आएगा, मेरा मेरा जीरो और माइनस फोर कहीं यहाँ पे आएगा। एक्स की वैल्यू जीरो, ठीक है, और वाई की वैल्यू माइनस फोर। दूसरा क्या है, टू और जीरो, वो आएगा हमारा कहीं यहाँ पे, टू और जीरो। अब इन दोनों को मैं क्या करूंगा, इन दोनों को मैं जोड़ दूंगा आपस में और मैं इसको एक्सटेंड कर सकता हूँ। ये जो लाइन बनी है अभी, एक सेकेंड, ठीक है, ये जो लाइन हमारी गई, एक सेकेंड रुकिएगा, इसको थोड़ा सा क्लियर कर दूं, थोड़ी सी लाइन हमारी जो है वो भावनाओं में बह गई है, एक सेकेंड रुकिएगा। ठीक है, तो मैं अगर लाइन को कनेक्ट करता हूं यहां से, ये इस तरीके से जाएगी और यहां पे मैं लिख सकता हूं क्या, ये क्या है, two x minus y is equal to four. ठीक है, यहां तक। अब बात करते हैं दूसरी इक्वेशन को। दूसरी इक्वेशन क्या थी हमारे पास, x plus y is equal to two. Same, x को अगर जीरो पुट करूंगा y क्या आ जाएगा टू, यानी कि जीरो कॉमा टू। और दूसरे केस में अगर मैं बात करूं क्या हो गया, अगर मैं y को जीरो करता हूं तो x क्या आ गया, x आ गया हमारे पास टू। क्लियर है। तो अब मेरे को इसको भी रिप्रेजेंट करना है नंबर लाइन पे। अब पहला क्या है, जीरो टू, वो तो हमारा यहीं पे था, ठीक है, सॉरी टू और जीरो यहां पे था, यहां पे टू और जीरो तो यहीं पे रहेगा ये वाला। अब जीरो और टू, जीरो और टू कहां पे होगा, यहां पे। अब मुझे इस लाइन को भी आपस में क्या कर देना है, कनेक्ट कर देना है, ज्वाइन कर देना है। ठीक है, अब यहां पे बात करते हैं जो अभी तक हम लोगों ने चीज सीखी। ये क्या बनाया मैंने, ये बनाया मैंने x plus y is equal to two. Graph पे किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे सिखाया। अब जो पॉइंट्स हैं इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना, क्योंकि ये अब आप लोगों को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत हेल्प करेगा। सबसे पहली चीज, जिस पॉइंट पे ये इंटरसेक्ट हुए हैं, point where two lines intersect is the solution ठीक है, ऑफ गिवन इक्वेशंस। अब यहां पे देख लीजिए ध्यान से, क्या आया, टू कॉमा जीरो। अब यहां पे आ जाओ, जो हम लोगों ने सॉल्व किया था उससे हमारा आंसर क्या आया था, x की वैल्यू क्या आ गई थी टू, y की क्या आ गई थी जीरो। ग्राफ पे रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से करी, अब आप लोग सोच रहे होगे अपने दिमाग में कि सर ठीक है, मान लिया कि यहाँ से हम लोग ये दोनों लाइंस को बना सकते हैं, बट इतनी सरदर्द करने की जरूरत क्या है जब हम लोग सीधा इक्वेशंस को इक्वेट करके आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, सबसे पहला दिमाग में सवाल यही आएगा बच्चों के कि सर ये इतना लंबी चौड़ी कहानी हम लोगों ने की कि पहले वैल्यूज पुट करी, फिर आंसर निकाला, फिर रिप्रेजेंट किया, फिर बनाया, फिर आया और आंसर यही आया। अब मान लो आपको अगर पेपर में गिवन हो कि भैया एरिया निकालना जरा इन इक्वेशंस का रिप्रेजेंट करके कैसे आएगा, तो इसमें क्या होगा, ये आप लोग ध्यान से देखना, ये आपका एक ट्रायंगल बन रहा है जिसमें ये आपका एक बेस है, ये आपका एक ऑल्टीट्यूड है। ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का एक पार्ट आ जाता है, लेकिन मैंने आपको बताया कि ये पूछे जा सकते हैं, एक बार चीज समझ लो तो आपको आसानी रहेगी। तो ये क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका ट्रायंगल जहां पे ये बन रहा है पूरा लाइंस के बीच में, तो हाफ बेस इंटू ऑल्टीट्यूड करके आप इसको आंसर भी निकाल सकते हो। पेपर एग्जामिनर किसी भी तरीके से डिफिकल्ट कर सकता है। अभी तो हम लोगों ने चीजों को जो सीखा वो क्या थी, वो थी हमारी यूनिक सॉल्यूशन। ठीक है, तभी आप लोगों को ये लगा। अब मैंने आप लोगों ने एक चीज को बार बार मेरे को रिपीट करते हुए सुना होगा स्टार्टिंग में भी, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस, नो सॉल्यूशंस, ये क्या होती हैं चीजें। अब इसको थोड़ा सा आप लोग ध्यान से नोट करिएगा। ठीक है, अभी तक हम लोगों ने जो चीजों को पढ़ा है वो आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से किया। या तो हम लोग इसको डायरेक्ट कर सकते हैं इक्वेट करके, अगर पेपर में वैल्यूज पूछी जाएगी तो आप लोग डायरेक्ट इक्वेट करके भी और प्रेफर भी यही करोगे, लेकिन एग्जामिनर ने जैसे लिखा है, मेंशन किया है ग्राफ ऑफ लीनियर इक्वेशंस, तो इसको थोड़ा सा ट्विस्ट भी किया जा सकता है। अब ट्विस्ट किस तरीके से किया जा सकता है वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे एक जर्नलाइज्ड वे में। अब आप लोगों को चीजों को नोट करना है। एक जर्नल इक्वेशन क्या होती है, जर्नल लीनियर इक्वेशन क्या होती है, अगर मैं बात करूं, मान लीजिए एक इक्वेशन को L1 से रिप्रेजेंट करूंगा, ये है हमारी A1 x1 plus B1 y1 plus C1 is equal to zero, पहली इक्वेशन। दूसरी इक्वेशन अगर मैं बात करूं क्या कैसे गिवन होगी, A2 x2 plus B2 y2 plus C2 is equal to zero. ठीक है, अब तीन केसेस जो है वो टोटल आप लोगों को यहां पे बनते हुए दिखते हैं, case one, case two and case third. पहला केस क्या होता है हम लोगों का, पहला केस यहां पे यह दिखाता है जब हमारे पास क्या होता है, यूनिक सॉल्यूशन।
ठीक है, पहले केस में हम लोगों ने क्या सीखा, यूनिक सॉल्यूशन, यानी कि एक सॉल्यूशन। जैसे अभी हम लोगों ने फिगर ड्रॉ करी थी, दो लाइंस के बनाया था ग्राफ पे, तो वो यूनिक सॉल्यूशन का केस था। दूसरा केस क्या होता है हमारा, नो सॉल्यूशन। तीसरा हमारे पास केस आता है इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। अब ये कैसे बनाते हैं और ये क्या होती हैं चीजें, चलो अब इसको थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले मान लीजिए हम लोगों ने यहाँ पे एक पहली कंडीशन को नोट करिएगा और इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना और इसको याद रखना है। जब कभी भी हमारा A1 upon A2 equal नहीं होता है B1 और B2 के, उस केस में हर बार हम लोगों को जो सॉल्यूशन मिलता है वो क्या मिलता है, वो मिलता है यूनिक सॉल्यूशन। जैसे अभी हमें मिला यूनिक सॉल्यूशन किस केस में, इस केस में। इस इक्वेशन को पुट करके देख लो, A1 क्या है 2, A2 क्या है 1, ये क्या है हमारा 1, अब यहां पे माइनस में है तो माइनस ही लिखेंगे, ठीक है, और यहां पे क्या है 1। क्या हमारा A1 upon A2 इसके इक्वल है? नहीं है, इसीलिए हमें इस केस में क्या मिला था, यूनिक सॉल्यूशन। यानी कि जब हम कभी भी इस तरीके के केस को रिप्रेजेंट करेंगे हमारा वो हमेशा इस तरीके से बनेगा, यानी कि वो एक जगह पे आपस में क्या होगा, इंटरसेक्ट करेगा। Plus C one is equal to zero, और दूसरी मान लीजिए ये है A two X two plus B two Y two plus C two is equal to zero. समझ आया? देखो ये चीज ऐसी है जिसमें आपको ना ही ग्राफ को ड्रॉ करने की कोशिश होगी ना आपको करना है। पेपर में बहुत बार ये पूछा जाता है, क्वेश्चंस पे आएंगे तो मैं आपको और अच्छे से समझा पाऊंगा। दूसरा केस आता है जब हमारे पास सॉल्यूशन ही नहीं होता। मैंने क्या बताया था, सॉल्यूशन क्या होता है, जिस पॉइंट पे आपका ये लाइंस इंटरसेक्ट करती हैं। मान लीजिए अब इस केस में क्या होगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। अगर नो सॉल्यूशन है तो वो लाइंस आपस में क्या होंगी, वो आपस में हमेशा पैरेलल होंगी, यानी कि वो इंटरसेक्ट ही नहीं करेगी। तो उस केस में एक जनरलाइज्ड इक्वेशन हमारी क्या बनती है, आपको इन पर्टिकुलर फॉर्मूला से ही अब आंसर पता चल जाएगा कि भैया क्या है और क्या नहीं। इसको बस आपको याद रखना है। क्या है ये, जब हमारा A1 upon A2 बराबर होगा B1 upon B2 के, लेकिन बराबर नहीं होगा C1 upon C2 के, इस केस में हमेशा क्या बनेगी, इस केस में हमेशा हमारी जो लाइन रिप्रेजेंट्स होंगी वो इस तरीके से होंगी, B1 Y1 plus C1 is equal to zero, और यहां पे आप लोग लिख सकते हैं इसको इस तरीके से।
ठीक है, इस केस पे जो लाइंस ड्रॉ होंगी हर बार वो क्या होंगी, वो होंगी हमारी पैरेलल लाइंस, यानी कि ये इंटरसेक्ट ही नहीं करेगी तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा, नो सॉल्यूशन। अब तीसरे केस पे आते हैं, और मैक्सिमम टाइम आपको बता दूं यही क्वेश्चन जो है नो सॉल्यूशन का पेपर में ज्यादातर आपको देखने को मिलता है। तीसरा केस क्या आ गया, अब आप लोग सोचोगे सर इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन कैसे मिल सकते हैं। इनफाइनाइट सॉल्यूशन हम लोगों ने डिस्कस किया था जब हमारी लाइंस, अब देखो जरूरी नहीं है कि ये आपकी हमेशा पैरेलल ऐसी ही हो, आपकी पैरेलल लाइंस ऐसी भी जा सकती हैं, आपकी पैरेलल लाइंस इस तरीके से भी जा सकती हैं, ठीक है, तो ये किसी भी तरीके से हो सकती है। अब इनफाइनाइट लाइंस का क्या मतलब, अब इनफाइनाइट लाइंस का मतलब है जब आपकी दो लाइन क्या है, कोइंसाइड करती हैं, यानी कि जब आपकी value a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two होती है, यानी कि वो कोइंसाइड करती हैं और उसके जो सॉल्यूशंस हैं वो इनफाइनाइट होते हैं, यानी कि वो हर पॉइंट पे एक दूसरे को तो इंटरसेक्ट कर ही रही है और वो क्या होता है, वो आपका इनफाइनाइट सॉल्यूशंस आपको देके जाती है। और ये जो अभी हम लोगों ने पढ़ी है जनरल इक्वेशंस की एक थ्योरी पढ़ी है जो इक्वेशन ऑफ लाइन की, ये आपको सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछी जाती है। बाकी चीज़ें अगर आपका दिन अच्छा है तो आपको पूछी जाएंगी बेसिक चीज़ों में। अब यहाँ पे आप बात करेंगे दो क्वेश्चंस के ऊपर कि क्वेश्चंस किस तरीके से यहाँ पे फ्रेम होते हैं। यहाँ तक क्लियर है इन चीज़ों को कि यूनिक सॉल्यूशन के केस में क्या होगा, a one is upon a two बिल्कुल भी इक्वल नहीं होगा b one upon b two के। नो सॉल्यूशन के केस में ये दोनों तो इक्वल होंगे लेकिन ये c one upon c two के इक्वल नहीं होगा, और इनफाइनाइट में ये तीनों आपस में इक्वल होंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे, ये आपके एसएससी के क्वेश्चन जो है उसमें पूछा गया था, क्या क्वेश्चन आप लोग एक बार ही देख सकते हैं। अब हमें क्या गिवन है, इस तरीके से क्वेश्चन गिवन होता है पेपर में। हमें पहला केस क्या गिवन है, two x minus k y is equal to seven plus seven is equal to zero, और दूसरी क्वेश्चन क्या गिवन है, six x minus twelve y plus fifteen is equal to zero has no solution. अब आपको पेपर में मान लो ये क्वेश्चन अगर आया है, आप लोगों को नहीं पता, अगर आपको पता भी है ग्राफ में कैसे रिप्रेजेंट करना है और आपको पूछा गया है कि के की वैल्यू फाइंड करो, आप किस तरीके से करेंगे। आप लोग यहाँ पे, अब यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है वो इंपॉर्टेंट है। अब अगर आप लोगों को जो मैंने अभी समझाया है नो सोल्यूशन के केस में क्या होता है, नो सोल्यूशन के केस में किस तरीके से हम लोग बनाते हैं, नो सोल्यूशन के केस में हम लोग बनाते हैं a one upon a two किसके बराबर होता है, b one upon b two के, लेकिन किसके बराबर नहीं होता, c one upon c two के। ठीक है, अब मैं वैल्यू पुट कर दूंगा, ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे टू, बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे सिक्स, और a one upon a two की वैल्यू आपके सामने आ गई, बी वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी वन की वैल्यू यहाँ पे आएगी माइनस के। देखो सबसे बड़ी चीज क्या है, आपको जनरलाइज्ड इक्वेशन को जो है वो याद रखना है, वो होती है पॉजिटिव।
ठीक है, वो हमेशा पॉजिटिव चलती है। अब यहाँ माइनस है तो ये के की वैल्यू भी माइनस में होगी। अपॉन में बी टू क्या है, तो ये भी आपका आ जाएगा minus twelve is not equal to C one क्या है, देखो प्लस सेवन और प्लस फिफ्टीन गिवन है तो इसको तो लिख लो, लेकिन अब यहाँ पे के की वैल्यू पूछिए तो इसकी इक्वेशन की जरूरत है नहीं, तो इसको हटा दो वैसे भी। अब यहाँ से आप लोग इसको सॉल्व करोगे, ये माइनस से माइनस कट गया, ये सिक्स से ये टू गया, के की वैल्यू यहाँ से क्या आ गई फोर। तो आपका आंसर क्या हो गया यहाँ से, ओ सॉरी एक मिनट रुकिएगा, एक सेकेंड रुकिएगा, इक्वेशन कहाँ है, हाँ माइनस ट्वेल्व थी और माइनस के थी, ठीक है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अगर आपको ये क्वेश्चन तो आप लोगों को यहाँ पे जो चीज़ें हैं समझ आ गई होंगी। माइनस के की वैल्यू जो है हमारी क्या आ गई यहाँ से, के की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, माइनस के अपॉन माइनस ट्वेल्व था, माइनस और माइनस कैंसिल आउट हो गए, सिक्स टू से गया और के की वैल्यू आ गई फोर। यहाँ तक क्लियर है तो बहुत अच्छी बात है। अगर यहाँ तक क्लियर नहीं है तो एक और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। अब यहाँ पे हमसे कई बार जो आमतौर पे मैक्सिमम केसेस में क्वेश्चन बनता है वो ये पूछा जाता है। अगर आपको इक्वेशन को कैसे सॉल्व करना है वो आता है तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं। क्या गिवन है, अब कई बच्चे क्या करते हैं, ग्राफ पर ड्रॉ करना शुरू कर देते हैं। ग्राफ तक हमें पहुंचना ही नहीं है, हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को सीधा ये देखना है ये किस सिचुएशन में सही बैठता है। A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two. A one क्या है वन, ए टू क्या है टू, यहाँ पे क्या है थ्री अपॉन सिक्स और ये क्या है six upon sixteen. One upon two और ये कैंसिल आउट हो गया, क्या बन जाएगा, ये भी बन जाएगा वन अपॉन टू और ये तो चलो इसको भी कर ही लो आप, ये क्या बन जाएगा थ्री अपॉन एट। अब ये क्या बन रहा है, A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two, यानी कि इसके कितने सॉल्यूशंस बनेंगे। अभी हम लोगों ने ये चीज़ को डिस्कस किया है यहाँ पे, अभी हम लोगों ने इसको यहाँ पे बनाया है और इसी केस को यहाँ पे लिखा है। तो ये किस सिचुएशन में जा रही है, ये जा रही है नो सॉल्यूशन में। तो इसका आंसर क्या होगा, इट हैज जीरो सॉल्यूशंस। बहुत बार पेपर में पिछले अगर मैं चार पाँच साल का ट्रेंड बताऊं तो ये इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जामिनर ज़्यादा पूछ रहे हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा सा दिमाग जो है वो आप लोगों का लगेगा। अगर आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये तीनों केसेस को याद रखना, एक जनरलाइज्ड इक्वेशन को याद रखना, ये आज इस लेक्चर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था जो आपको पता होना चाहिए। इसी में ही आपको क्वेश्चंस को घुमा सकता है। बाकी बेसिक चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर ली इस चैप्टर में, इसके अलावा और चीज़ें करने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको लिखा है सिलेबस में लीनियर इक्वेशंस के ही ग्राफ पूछे जाएंगे तो वो इस तरीके से बन सकते हैं। तो I hope आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। और जल्दी ही अब हम लोग बात करेंगे रेशो प्रोपोर्शन के ऊपर, और उसके बाद मैं आपको लेके जाऊंगा सीधा प्रैक्टिस सेट के ऊपर। और एक दो टॉपिक जो हमारे यहाँ पे रीजनिंग के रह चुके हैं वो बहुत बेसिक हैं, इस पे तो क्वेश्चंस भी नहीं बनते, मैं आपको ये भी बता दूं, बट करना हम लोगों को हर एक चीज़ है। फिर मैं सीधा प्रैक्टिस सेट पे लेके जाऊंगा। रोज़ कोशिश ये रहेगी कि एग्जाम से पंद्रह बीस दिन पहले, क्योंकि एडवांस नोटिस तो हमारे पास आ ही जाएगा, तो आपको प्रैक्टिस उस लेवल पे आप करवा दी जाएगी ताकि आपको जो एक टाइम बाउंड क्वेश्चन सॉल्व करने के तरीका है ना, वो आपको समझ आ जाए। तो अगर आप लोगों को एक Complete Course चाहिए, आप लोग हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आप लोग ये कोर्स ले सकते हैं। अगर आप लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आप लोगों को कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है, आप हमारे फेसबुक ग्रुप पे पोस्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको answer with in few minutes मिल जाएगा। वहाँ पे बहुत सारे बच्चे तैयारी कर रहे हैं और अराउंड 41,000 स्टूडेंट्स वहाँ पे जुड़े हुए हैं। तो चलिए bye bye, take care, all the best, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। आज के लिए सिर्फ इतना ही, टेक केयर।